Hello friends, ladies craze channel में आप सबको स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे विदाउट lining lehenga की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो। बहुत ही सिंपल स्टेप्स में आप सीख सकते हो। कमर की साइज़ को हमें चार गुना करना है। चार गुना करने के बाद उतना हमें मेन फैब्रिक लेना है। इस तरह मैंने साड़ी कट पीस में कमर की साइज़ को चार गुना करके कट किया है। इसके बाद लहंगा की लेंथ हमें रेडी करना है फोर्टी इंचेस और वेस्ट साइज़ है, कमर की साइज़ है thirty three inches. Thirty three inches को मैंने चार गुना करके around three and half metre main fabric लिया है, साड़ी कट पीस लिया है। इसके बाद लेंथ हमें रेडी करना है फोर्टी इंचेस। इसमें हम दो इंच माइनस करेंगे ऊपर बेल्ट के लिए। Thirty eight inches skirt part को रेडी करना है। इसको मैंने, इसमें मैंने वन इंच ऐड किया है सिलाई मार्जिन के लिए थर्टी नाइन इंचेस पे। इस तरह लहंगा की लेंथ को मार्क करके कट किया है। इसके बाद हमें बेल्ट के लिए कट करना है पीस को। ये देखिए कमर की साइज़ है थर्टी थ्री इंचेस, इसमें हमें पाँच इंच ऐड करना है। टोटली थर्टी एट इंचेस हुआ। थर्टी एट इंचेस में हम आधा करेंगे, नाइनटीन इंचेस हुआ, क्योंकि हमने कपड़े को डबल फोल्ड किया है। ये देखिए इस तरह डबल फोल्ड करने के बाद ऐसे ओपन साइड से हम नाइनटीन इंचेस पे मार्क करेंगे। उस मार्किंग के ऊपर कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे और आप चार लेयर्स में फोल्ड करके भी कट आ, कट कर सकते हो। ये देखिए इस तरह से मैंने थर्टी एट इंचेस की बेल्ट को कट किया है मेन फैब्रिक के ऊपर। बेल्ट और स्कर्ट पार्ट के लिए फैब्रिक को हमने कट किया है। अभी हम स्टिचिंग शुरू करेंगे। बेल्ट को रेडी करने के लिए मैंने सेम साइज़ की लाइनिंग कपड़े भी लिया है बेल्ट में ऐड करने के लिए। स्कर्ट पार्ट को विदाउट लाइनिंग हम स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से बेल्ट पट्टी को हम दोनों को जोड़ देंगे। आप किसी भी साइज़ की लहंगा को स्टिच करने के लिए दो इंच बेल्ट को रेडी करना होगा। इसको डबल फोल्ड करना होगा कि इसलिए हमें चार इंच लेना है और वन इंच सिलाई मार्जिन के लिए। टोटली बेल्ट की लेंथ को हमें लेना है मेन फैब्रिक और लाइनिंग कपड़े के ऊपर पाँच इंच। पाँच इंच लेंथ लिया है मैंने और विड्थ थर्टी एट इंचेस लिया है। अभी हम बेल्ट की दोनों साइड लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को अच्छी तरह से जोड़ के स्टिचेस डाल देंगे। ऊपर और नीचे दोनों साइड हमें स्टिचेस डालना है। ये देखिए इस तरह से मैंने स्टिचेस डाल दिया है ऊपर की साइड और नीचे की साइड भी एक लाइन स्टिचेस डाल देंगे।
इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े को हम ट्रिम करेंगे क्योंकि लाइनिंग कपड़े के ऊपर थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा है, पाँच इंच से ज़्यादा है लेंथ में। अभी हम इसको कट करेंगे। बेल्ट की लेंथ हमें लेना है पाँच इंच और विड्थ लेना है थर्टी एट इंचेस। कमर की साइज़ में आपको पाँच से छः इंच ऐड करना होगा। ये देखिए, इस तरह से मैंने दोनों साइड स्टिचेस डाल दिया है। इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े को हम ट्रिम करेंगे। बेल्ट को ऊपर और नीचे दोनों साइड हम स्टिचेस डाल दिया है। इसके बाद बेल्ट की दोनों साइड हमें डबल फोल्ड करके स्टिच करना होगा। ये देखिए, दोनों साइड्स में इस तरह डबल फोल्ड करके स्टिचेस डालना होगा। दूसरी साइड भी हम इसी तरह स्टिचेस डाल देंगे फोल्ड करके। अभी बेल्ट बन के रेडी है। बेल्ट के नीचे आपको स्कर्ट पार्ट को जोड़ के प्लेट्स करना होगा। विदाउट लाइनिंग हम इस लहंगा को स्टिच कर रहे हैं। आप, आप स्कर्ट पार्ट में लाइनिंग कपड़े ऐड करना चाहते तो बहुत सारे वीडियोस मैंने बना लिया है। लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों मिलके कैसे आपको लहंगा को स्टिच करना है। इस वीडियो में विदाउट लाइनिंग इस लहंगा को स्टिच करेंगे। अभी हमें स्कर्ट पार्ट की दोनों साइड इस तरह डबल फोल्ड करके स्टिच करना होगा। ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर दिया तो ओवरलॉक करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए मैंने दोनों साइड स्टिचेस डाल दिया है। इसके बाद बेल्ट लिया है मैंने, बेल्ट को सीधा रखेंगे, इसके ऊपर स्कर्ट पार्ट को उल्टा रखेंगे। स्कर्ट पार्ट की कमर पार्ट को बेल्ट की नीचे की साइड ऐसे रख के प्लेट्स बनाते जाएंगे। पहले आपको दोनों कपड़े को अच्छी तरह से जोड़ के रखना है और एक इंच सीधा स्टिचेस डालना है। इसके बाद प्लेट्स बनाना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने एक इंच सीधा स्टिचेस डाल दिया है। इसके बाद प्लेट्स बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से एक एक इंच विड्थ की प्लेट बना लिया है मैंने। और नेक्स्ट वीडियोस में आप विथ लाइनिंग लहंगा की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो देख सकते हो। इसके बाद लहंगा के ऊपर crop top भी कैसे स्टिच करना है वो भी देख सकते हो। crop top को मैंने प्रिंसेस कट में आ, कट करके स्टिच कर दिया है। साड़ी में पूरा लहंगा और crop top कैसे आ, कट करके स्टिच करना है दो वीडियोस में मैं आपको दिखाऊंगी। crop top को मैंने प्रिंसेस कट में स्टिच किया है। ये देखिए, इस तरह से मैंने एक प्लेट के ऊपर दूसरे प्लेट को ऐसे बना के स्टिचेस डाल रही हूँ। और किड्स के ड्रेस के ऊपर बहुत सारे वीडियोस आप देख सकते हो मेरे channel में।
किड्स की फ्रॉक कटिंग और स्टिचिंग वीडियो और Umbrella lehenga और crop top cutting और स्टिचिंग वीडियो, नेट साड़ी में लहंगा और ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो, बहुत सारे वीडियोस मेरे मेरे channel में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में इस तरह का Plated lehenga और crop top आप देख सकते हो मेरे channel में। मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस को देखने के लिए आपको मेरे channel को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब किया तो मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस की लिंक आपके मोबाइल पर आएगी। लिंक के ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हो वीडियोस को। ये देखिए, इस तरह से बेल्ट के नीचे प्लेट्स बना लिया है। एक ही साइज़ की प्लेट्स बनाना है, एक ही साइज़ की प्लेट्स को हम हमें बनाना है। इसके बाद बेल्ट को हमें डबल फोल्ड करना होगा ऐसे। इससे पहले हम ऊपर की साइड को ऐसे आधा इंच तक फोल्ड करेंगे ताकि आपको डबल फोल्ड करने में कोई दिक्कत ना आए। ये देखिए, इस तरह से मैंने फोल्ड करके एक लाइन स्टिच डाल दिया है। आधा इंच फोल्ड किया है मैंने। इस तरह स्टेप बाय स्टेप लहंगा को स्टिच करने से लहंगा की फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी, दिखने में भी बहुत ही अच्छी दिखेगी। ये देखिए, इस तरह से ऊपर की साइड मैंने आधा इंच फोल्ड करके स्टिचेस डाल दिया है। अभी हम इस बेल्ट को डबल फोल्ड करेंगे उल्टी साइड, और डबल फोल्ड करने वक्त प्लेट्स प्लेट्स की कपड़े को इस बेल्ट के अंदर हाइड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से बेल्ट को मैंने डबल फोल्ड किया है। बेल्ट के अंदर स्टिच किए हुए प्लेट्स की कपड़े को अंदर हाइड करेंगे। और किड्स की अम्ब्रेला फ्रॉक के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बना लिया है और बॉर्डर साड़ी में लहंगा और crop top की कटिंग और स्टिचिंग वीडियोस भी बना लिया है। ऊपर लिंक दे दिया है, लिंक के ऊपर क्लिक कर दीजिए और वीडियो को देख लीजिए। और इस तरह आपको बेल्ट को डबल फोल्ड करके स्टिच करना होगा। बेल्ट के नीचे पहले आपको स्कर्ट पार्ट को प्लेट्स बना के अटैच करना है। इसके बाद ऐसे बेल्ट को डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद लहंगा की दोनों साइड्स को जोड़ के स्टिच करेंगे। ये देखिए, लहंगा की दोनों साइड्स को मैंने जोड़ जोड़ के रख दिया है। इसके बाद दो से तीन इंच साइड में छोड़ देंगे। छोड़ के नीचे की साइड एक लाइन स्टिचेस डाल देंगे। और पहले ही हमने दोनों साइड में डबल फोल्ड करके स्टिचेस डाल लिया है। इससे आपको ओवरलॉक करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, दोनों साइड्स को मैंने जोड़ दिया है, जोड़ के स्टिचेस डाल दिया है। अभी लहंगा पूरी तरह से बन के रेडी है। आप इसमें नाड़ा भी लगा सकते हो, नहीं तो आप बटन्स भी, स्कर्ट बटन्स भी अटैच कर सकते हो। और इसके साथ मीशो में इस तरह का ब्लाउज़ को ऑर्डर किया है मैंने, ब्लैक कलर का।
ये देखिए Plated lehenga बन के रेडी है। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब किया तो मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आएगी। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।